अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ सभी खैरियत से होंगे, सभी अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान रेसिपी लेकर आई हूँ, आलू मसाला Sandwich, जो कि रमज़ान के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं ये ज़बरदस्त सा हमारा टेस्टी सा चीज़ी आलू मसाला Sandwich. आलू मसाला Sandwich बनाने के लिए सबसे पहले हमें आलू का मसाला तैयार करना होगा, जिसके लिए हमने एक पैन में थोड़ा सा ऑयल लिया है। अब इसमें डाल देते हैं ज़ीरा आधा चम्मच, आधा चम्मच राई डाल देते हैं, दो हरी मिर्चियों को गोल गोल कट करके ऐड कर देते हैं और दो मीडियम साइज़ के प्याज को कट करके ऐड कर देते हैं। प्याज जब हल्की गुलाबी हो जाए फिर इसमें डाल देते हैं करी पत्ता 10 से 15, उसे भी इसके साथ मिलाते हुए थोड़ा सा भून लेंगे। अब इसमें हमें अदरक को कूट कर लेना है। ये एक इंच के अदरक का टुकड़ा है, उसे हमने कूट लिया है बारीक और इसमें ऐड कर देते हैं। अदरक डालने से काफ़ी टेस्टी फ्लेवर आता है मसाले में। अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालते हैं, quarter teaspoon red chilli powder, लाल मिर्च पाउडर, क्वार्टर टी स्पून धनिया पाउडर, क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर, क्वार्टर टी स्पून गरम मसाला पाउडर और आधा चम्मच भर के हम इसमें चाट मसाला डाल देते हैं। इन चीज़ों को मिलाते हैं थोड़ी देर तक, धीमी आंच में इन्हें हमें भूनना है, नहीं तो ये मसाले जलने लगेंगे। अब इसमें मटर ऐड कर देते हैं। मटर मैंने आधा कप लिया है, ये फ्रेश वाले मटर हैं। इन मटर को गलाने के लिए अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ, हल्का सा। थोड़ा सा पानी डालने के बाद हम इसे ढककर पकाएंगे। लगभग पाँच मिनट हम इसे ढककर पकने देंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पर। पाँच मिनट के बाद हम देखते हैं कि मटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं, पक चुके हैं। अब इस मसाले को चम्मच चलाकर थोड़ा सा मिक्स कर देंगे और फिर इसमें हमें दो बड़े उबले हुए आलू को क्रश करके ऐड कर देना है। इस तरह से इन्हें किसी मैशर की मदद से अच्छी तरह से मसाले के साथ हम मिक्स कर देते हैं। एक बार ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, अच्छे से मिक्स हो जाने पर इसमें सारा टेस्ट आ जाएगा मसाले का। उसके बाद हमें इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर लेंगे। अब इसमें ढेर सारा हरा धनिया हम कट करके ऐड करेंगे। मैंने आधा कप हरा धनिया लिया है कटा हुआ। हरे धनिया डालने से बहुत अच्छा टेस्टी और फ्रेश फ्लेवर आएगा इसमें। अब इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अब एक बड़ा सा स्लाइस लिया है मैंने ब्रेड का, आप नॉर्मल ब्रेड भी ले सकते हैं। अब सबसे पहले इसमें थोड़ा सा घी अप्लाई कर देते हैं। बटर या घी जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि रमज़ान में घी ज़्यादा अच्छा ऑप्शन होता है, हेल्दी होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पर घी लगाया है। अब इसमें आप जो आलू का मसाला हमने बनाकर तैयार किया है वो स्प्रेड कर देंगे। इसकी लगभग एक सेंटीमीटर मोटी हम परत लगा देंगे। उसके बाद इस पर हम सॉस अप्लाई करेंगे, टोमेटो केचप।
फिर इसमें हमें चीज़ ऐड करना है। चीज़ ऑप्शनल है, लेकिन चीज़ डालने से बहुत ही टेस्टी फ्लेवर आएगा। काफ़ी टेस्टी बन के तैयार होगा Sandwich और इंटरेस्टिंग भी हो जाएगा। बच्चे तो बहुत शौक़ से खाते हैं चीज़ वाला Sandwich. अब हमें इसे सेक लेना है, जिसके लिए मैंने लिया है ग्रिल पैन और धीमी आंच में हमें इसे सेकना है। ऊपर से थोड़ा और घी मैंने अप्लाई किया है। आप चाहें तो बटर भी लगा सकते हैं। एक तरफ से सिक जाने के बाद इसे बहुत ही आहिस्ता से फ्लिप करेंगे और फिर दूसरे साइड से भी इसी तरह इसे हम सेक लेंगे। इसे हमें स्पैचुला की मदद से दबाते हुए सेकना है। आप इसे लो फ्लेम पर ही कुक कीजिएगा ताकि इसका जो चीज़ है वो अच्छी तरह से पिघल जाए और अच्छे से अंदर से ये कुक हो जाए। आप देख सकते हैं हमारा बहुत ही टेस्टी सा आलू मसाला Sandwich बनके तैयार है। देखिए कितना क्रिस्पी बना है ये, बहुत ज़बरदस्त क्रिस्पी बनके तैयार हुआ है और काफ़ी देर तक ये क्रिस्पी ही रहेगा। अब इसे कट करके मैं आपको दिखाती हूँ कि अंदर से ये कैसा कुक हुआ है। देखिए आप, पूरा चीज़ अच्छी तरह से पिघल गया है, पूरा कुक हो चुका है ये Sandwich अच्छे से। इसे आप सॉस और मेयोनीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर ऐसे भी खा सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं मज़ेदार और टेस्टी रेसिपीज़ के साथ। अल्लाह।